Hello friends, I am Rajiv and you are watching DTV India's Only 360 TV Tech News Platform दोस्तों आप एक budget laptop की तलाश कर रहे हैं गेमर हो या content create करना चाह रहे हो एक अच्छा laptop जो आपके budget में आ जाए तो ये वीडियो आपके लिए क्योंकि ये वीडियो एक ऐसे नए gaming laptop पर बेस्ट है HP के भी जो laptop हमारे पास review के लिए आये थे previously वो सारे Intel बेस थे बट इस बार हमें AMD powered laptop मिला है तो ये वीडियो आपके लिए है अगर आप content create करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और अगर आप budget में कोई laptop देख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो के end तक जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो में ये सारी detailing आने वाले है कि ये laptop कैसा है, performance कैसा कर रहा है gaming कैसा रहने वाला है और आप अगर इस पर video rating करते हैं या फिर कोई content create करना चाहते हैं कुछ ऐसा heavy task करना चाहते हैं बात करते हैं इसके designing की designing बेहदी खास है इस laptop का Victus का ये नया laptop काफी अच्छे designing के साथ है यानि designing at the top है जो सबसे key highlights है इस laptop का वो इसके designing one of the key highlights है apart from the powerful configuration which is supported by AMD अब बात करते हैं इसके design की तो काफी minimal है इसका design Victus logo back में काफी बढ़िया दिया गया और इसके back को काफी stylish look भी देता है only plastic and polycarbonate material से बना हुआ लेकिन इसके build quality बहुत ही perfect है और plastic body होने के वज़े से ये heat भी नहीं होता जाता और इस laptop का weight तकरीबन 2.29 kg है दोस्तों designing इसकी आपने देख ली one of the top element है इस नया laptop का जो कि ये gaming laptop है content creator के लिए launch किया गया laptop है आप बात करते हैं इसके display की तो इसमें आपको जो display मिल रहा है 144Hz display rate पे मिल जाता है 100% आपको sRGB color support मिलता है 71% Adobe RGB का support मिल जाता है साथ में आपको anti-clear support भी मिलता है ये laptop IPS LCD screen के साथ आता है 300 nits peak brightness के support पे 100% RGB and 76% DCI-P3 support भी मिल जाता है इस laptop के side view angle भी काफी बढ़िया है और आपके जो visuals हैं वो काफी perfect दिखते हैं इस तरह के display से आपका viewing experience है वो काफी बढ़िया होता है और आपको काम करने में या आपको game खेलने में काफी मज़ा आता है दोस्तों आप बात करते हैं इसके keyboard के keyboard काफी बढ़िया है इस keyboard की जो खास बात है क्योंकि ये Victus का एक ऐसा laptop है जिसमें पहली बाल आपको RGB keyboard मिल जाता है और आपका जो experience है, game खेलने का वो काफी elevate होने वाला है यहाँ प HP ने full size keyboard यूज़ किया है इस laptop में जो keys के बीच में gap से और वो काफी सही है और typing में काफी मज़ा आता है दोस्तों आप बात करते हैं इसके configuration की जिस स्पेस का performance based है इसमें आपको AMD Ryzen 7, 7840HS प्रोसेसर का support मिलता है साथ में आपको solar GB का RAM मिल जा रहा है 512 SSD के साथ आता है ये laptop, Windows 11 OS based है audio की बात करें तो audio भी इसमें आपको B&O का dual speaker मिलता है Miriatek का WiFi support 6E मिल जाता है Bluetooth 5.3 मिलता है और साथ में आपको 70Wh battery support मिल जाता है इसमें हमने GTA V खेल के देखा और Mac setting पर कमाल का FPS निकाल के दिया इसने और आप इसमें easily कोई भी game play कर सकते हो high setting पर performance बढ़िया निकलने वाला इस laptop दोस्तों अब बात करते हैं इसके connectivity option connectivity बहुत important role play करता है आपके different component और peripherals को इससे connect करने के लिए अब बात करते हैं इसके ports and buttons की इसमें आपको power port मिल जाता है USB-C साथ में आपको Thunderbolt 4 port भी मिल जाता है और USB की connectivity के भी 3 ports मिल जाते है HDMI port इसके साथ आता है और left side में आप देखोगे तो आपको RJ45M Ethernet cable मिल जाता है और एक headphone jack का port भी मिल जाता है तो दोस्तों अब हमारा आखरी section आता है हमारे इस review video का वो है DTV verdict HP Victus 16 gaming laptop हमारे अपने uses में काफी अच्छा performance देखे गया इसके जो performance है इसका जो configuration है इसका जो hardware है और overall इसके designing हर कुछ perfect है एक gaming laptop इस budget segment में क्योंकि इसके जो pricing है वो एक mid range एक budget range में आता है अगर आप 1,000,000 के अंदर का laptop purchase करना चाहरे है तो ये laptop perfect है इसके starting price 86,999 रुपीज है अपने requirement के recording आप इसके variants को choose कर सकते है अगर हम बात करें इसके overall हमारे अपने feedback के तो हमारा अपना feedback इसके काफी बढ़िया रहा हमारी team ने इसको rigorously 15 days use किया काफी सारे gameplay किये और इसमें हमने video rating work भी किया कुछ और designing work भी किया और हर work performance पे इसका 100% support रहा हमारे output में तो overall HP Victus 16 AMD powered laptop काफी अच्छा performance दे के गया हमारे review में और हम इसे recommend जरूर कर सकते हैं आपको अगर आप gamer हो और आप एक content creator हो और इस range का laptop search कर रहेंगे तो नीचे description में मैं link देदूँगा आप जरूर चेक करें आज की pricing चेक करें अपनी variants चेक करें कि आपको कौन सा model इसमें लेना है क्योंकि इसकी pricing 86,999 बुपी से शुरू हो रही है दोस्तों मुझे उमीद है HP Victus 16 का ये AMD power laptop आपको जरूर पसंद आया होगा इसमें बहुत सारी चीज़ें थी जो हमने आप से share करी कुछ ऐसी चीज़ें जो पहली बार इस laptop में लाई गई है अगर इसके अलाबा भी अगर आप कुछ हमसे जाना चाहते हैं तो हमसे जरूर पूछें कुछ ऐसी चीज़ जो रह गई है कमेंट करके हमसे जरूर पूछें और उससे ज़्यादा जरूर है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी इस वीडियो को like करें share करें अपने दोस्तों के साथ अपने गेमर्स कॉमूनिटी में Content Creators कॉमूनिटी में क्योंकि हमें आपका प्यार इस तरह मिलता रहना चाहिए और इस तरह के वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे इससे भी ज़ादा ज़रूर ही है हमारे website www.digitalterminal.in पे ज़रूर लॉग इन करें अगर आप tech world से जड़ू ही हर news पढ़ना चाहते हैं साथ में हमारे social media platform facebook, linkedin, instagram और x पे ज़रूर हमें follow करें क्योंकि हम हर पल हर एक नई ख़बर को update करते हैं अब आप follow करोगे तो आप कोई भी ऐसा news है वो miss नहीं कर पाओगे जो आपको जाना चाहिए क्योंकि tech आपको power करता है empower करता है आप अच्छे से आगे life में बढ़ सकें दोस्तों इस वीडियो में इतना ही जल मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखिये अपनी family का ख्याल रखिये goodbye and take care